नमस्कार, स्वाकत है आपका इंडिया न्यूस 28 में ये बात करते हैं मध्यप्रदेश की गोच खास खबरों की बैतूल में दर्मियानी रात घीशन कार हादसा खबर मध्यप्रदेश के जिला बैतूल से है सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सारनी का युवक नशे की हालत में स्विफ बिजाय चला रहा था साथ में अन्य चार लोग भी गाड़ी में सवार थे दोनों घायल व्यक्ती भोपाल निवासी बताय जा रहे हैं जिसमें से एक की मृत्य होना बताया गया है प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि उक्त एक्सीडेंट इतना भीशन था कि कार के सामने के पर खच्चे उल गए तथा कार के एयर बैग भी खुल चुके थे घटनास्थल पर जब उक्त कार का निरीक्षन किया गया तो उक्त कार पर कांच में काली फिल्म चड़ी हुई थी तथा कार के दोनों और प्रेस लिखा हुआ था विचारल ये प्रशन यह है कि जब शासन द्वारा कार के दरवाजे एवं सामने के कार्य पर काली फिल्म हटाने की कार्रवाई की जा चुकी है ऐसी स्थिती में उक्त कार पर प्रेस लिखा जाना तथा कार के कांच पर काली फिल्म चड़ाया जाना यह हिंगित करता है कि उक्त कार को अवैधानिक गतिविदियों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है थाना कोतवाली प्रभारी द्वारा उक्त एक्सिडेंट के साथ ही इस बात की भी जांच करना चाहिए कि क्या उक्त कार किसी मीडिया कर्मी की थी अथ्वा नहीं यदी नहीं थी तो ये भी एक अप्राद दर्शित करता है पूर्व में एक प्रेस वार्ता में पत्रकारो द्वारा एसपी सिधार्थ चौदरी जी को अवगत कराया गया था कि कई लोग अपने वाहनों पर प्रेस लिखा कर अवैद गतिविदिया कर रहे हैं जिनकी सक्ती से जाच किया जाना चाहिए प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि कार चला रहे युवक को जब उपस्थित लोगों ने पकड़ कर थाने लाने का प्रयास किया तो वह उनसे चूट कर भाग गया फिलहाल पुलिस द्वारा विवेचना जारी है बैतुल से जिला ब्योरो चीफ मोहन प्रजापती की रिपोर्ट